मश्कार दोस्तो आपका हर्दिक स्वागत है जो 30 आवतार यूट्यूब चैनल में हम बात करने वाले हैं आज के मीन रासी फल के बारे में दोस्तो वीडियो आग बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को सबकाइब करें और साथ में नोटिफकेशन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर मेहत्पुन रासी फल पहुंच सके चलिए दोस्तो बा बेहनों का सयोग मिलने की संभावना पाई जाती है संतान पक्ष को लेकर चिंताय बढ़ने की भी संभावना है और साथ ही आने वाले दिनों में आपको काफी फाइदा भी हो सकता है आपकी इंकम बढ़ने के योग बन रहे हैं अगर आप किसी बात को लेकर कुछ दिनों से परिशान चल रहेते तो उसमें आपको रहत मिलने की भी संबावना बन रही है और जीवन साती के साथ रिष्टों में मिठास आएगी और लव रिलेसंसिप के लिए दिन बहतर रहेंगे जिससे घर परिवार में खुशिया और सुक्सानती बनी रहेगी व्यापारिक दृष्टी कौन से देखा जाए तो किसी नए बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करना अभी सही नहीं होगा धन के लेंदेन में पूर्ट्या सावधानी बरते अन्यता आज आपका धन फस भी सकता है सावधान रहें और साथ ही अपनी कोसी से और अपने कामकाज में सनलगर रहना आपके लिए लाबदायक रहेगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके लिए आज क्या नेगटिव रहने वाला है सुए पर भरोसा रखतर कारिय करेंगे तो आपको अवस्य ही सफलता प्राप्त होगी दूसरों के साथ विचार विमर से आप किसी गलत फेमी का सिकार हो सकते हैं साथ ही अपने संपर्क सुत्रों का दाईरा और अधिक्विस्तरित करने की आवसकता है किसी नजदी की या रिष्टेदार से मतवेद भी हो सकते हैं इसलिए दूसरों के मामले में हस्तक्षिप ना करें बिना मांगे किसी को सलामों सरॉब बिल्कुल भी ना दें दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए आपका विफशाय कैसा रहेगा कारिय छितर में आपकी छवी और प्रितिष्टा में निखार आएगा नए अनुबंद मिलेंगे जो आर्थिक द्रश्टी कौन से फाइदे मंद साबित होंगे जियां दोस्तों नोकरी पेसा व्यक्तियों के लिए अभी इस्तिती यतावत ही बनी रहेगी इसलिए किसी भी तरह का परिवत्तन लाने की चेश्टा ना करें कारिय छितर में आपका मेनेजमेंट तता करमचारियों के साथ उचित तालमेल काम को गती और अधिक गती दिलाएगा आज विशाय में लाब के योग भी रहेंगे दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लिलावलाइद कैसी रहेगी पारिवारिक महाल खुशनुमा बना रहेगा पती पतनी दोनों मिलकर अपनी पुरानी गल्तियों को सुधारेंगे जिससे आपसी मत्वेद दूर हो जाएंगे ये पल प्यार के लिए बहुती यादकार पल रहने वाले हैं दोस्तो अब बात कर लेते हैं उन रिष्टों की जो अलग से हैं तो आज आप अपने पुराने मित्र को देखकर चौक जाएंगे खुश हो जाएंगे काफी समय से बात ना होन पाने के कारण जो आपके बीच में दूरी आ गए थी वो अब काफी कम हो जाएंगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहेगा अपने स्वास्त के पृति सजग रहने से आज स्वास्त संबंदी समस्याओं से आपको निजात मिलेगी छुटकारा मिलेगा और अधिक स्वास्त रहने के लिए आपने अमित योग करें वियायाम करें और प्रायाम करें और अधिक स्वास्त रहें